आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन के अगर यहाँ पे हम बात करें तो ये बता रहा है Mushroom और utricular gland of male cockroach take part in. तो यहाँ पे हमें बताना है जो Mushroom या फिर utricular gland है मेल Cockroach की, वो कौन से फंक्शन में पार्टिसिपेट करती है। तो देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं इस ग्लैंड की जिसकी हमने हमारे पहले की वीडियोस में भी बात करी है। ये Mushroom शेप की जो ग्लैंड है ये प्रेजेंट होती है in the sixth and the seventh abdominal segment के अंदर। एब्डोमिनल सेगमेंट अब हम बोल सकते हैं यहाँ पे ये इंक्लूड करता है Cockroach के सेगमेंट पार्ट को। जैसे कि हम जानते हैं Cockroach की बॉडी जो है डिवाइड होती है थ्री पार्ट्स के अंदर और उनमें प्रेजेंट होते हैं डिफरेंट फंक्शंस उन पार्ट्स के अंदर। उस तरीके से जो थर्ड पार्ट है Cockroach का और जो लास्ट पार्ट हम बोल सकते हैं वो इंक्लूड करता है एब्डोमिनल का, और वहां पे सिक्स्थ और सेवन्थ सेगमेंट में हम बोलेंगे प्रेजेंट होती है ये Mushroom शेप्ड ग्लैंड। ये प्रेजेंट होती है सिर्फ मेल कॉकरोचेस के अंदर और डिफरेंट एक्टिविटीज परफॉर्म करती है, हम बोल सकते हैं रिप्रोडक्टिव एक्टिविटी को लेके। एक तरीके से एक एसेसरी फंक्शन परफॉर्म करती है इस मेल कॉकरोचेस के अंदर इन दी रिप्रोडक्शन। इस तरीके से हम बोल सकते हैं ये एक रिप्रोडक्टिव ग्लैंड का काम करती है। अब हम जानते हैं Mushroom ग्लैंड जो होती है जिसकी यहाँ पे बात हो रही है इस क्वेश्चन के अंदर, ये कंसिस्ट करती है टू टाइप्स के ट्यूब्यूल्स को, जो एक तरीके से इस ग्लैंड का basic और एक स्पेशलाइज्ड फंक्शन है। और अगर हम उस टू ट्यूब्यूल्स की बात करें वो एक इंपॉर्टेंट रोल परफॉर्म करती है इस कंडीशन के अंदर। जैसे पहले वाली हम बोल सकते हैं वो कहलाती है पेरिफेरल ट्यूब्यूल्स का। इस तरीके से सेकंड वाले की अगर यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे प्रेजेंट होती है एज दी यूट्रिक्यूली मेजोर्स ट्यूब्यूल रीजन। जैसे कि इसका नेम रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे ये ट्यूब्यूल्स जो है वो एक इंपॉर्टेंट रोल परफॉर्म करती है इस ग्लैंड के थ्रू। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं ये दोनों ट्यूब्यूल्स की जो बात कर रहे हैं इस Mushroom ग्लैंड के अंदर हम, वो फॉर्म होती है इसके इनर लेयर ऑफ स्पर्मेटोफोर के। और जैसे कि हमने हमारी पहले की वीडियोस में भी यही बात करी है, स्पर्मेटोफोर एक कवरिंग पार्ट है स्पर्म के रीजन का जो टेस्टिस प्रोड्यूस करता है, वो और एक इंपॉर्टेंट फॉर्म शो करता है वेरियस ग्लैंड्स का भी जो वहाँ पे प्रेजेंट होती है। तो इस तरीके से हम बोलेंगे यहाँ पे जो गिवन ऑप्शंस बता रहा है, पहला वाला ये बोल रहा है नरिशमेंट ऑफ स्पर्म्स, यस हम बोल सकते हैं नरिशमेंट प्रोवाइड करती है मोटिलिटी कंडीशन में, स्टोरिंग एक्टिविटी में काम देती है, फॉर्मेशन होती है इनर मेम्ब्रेन में स्पर्मेटोफोर के, यस जैसे हमने बात करी इनर लेयर इन ट्यूब्यूल्स के थ्रू। तो ऑप्शन फोर जो होगा इस क्वेश्चन का वो करेक्ट आंसर है, क्योंकि अबव तीनों ऑप्शंस जो हैं वो एक इंपॉर्टेंट आंसर्स बता रहे हैं इस ग्लैंड के बारे में।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।